सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ Gen3 जिसको लोग इग्नोर कर रहे हैं, ये इतना खास है कि इसके आने से प्राइस भी कम होगी और आपका जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है, चाहे वो स्कूटी हो, बाइक हो या एक्स वाई जेड कार भी क्यों ना हो, ola की तरफ से जो आ रहा है वो पूरी तरीके से रिलायबल हो जाएगा और उसमें दिक्कत नहीं आएगी। जी बिल्कुल सच है। इस platform में बहुत ज़्यादा काम किया गया और ये जेन वन जेन टू से बिल्कुल डिफरेंट है। बट आप कस्टमर लोग का ये कहना है कि हमको इससे फ़ायदा क्या, प्राइस कम होगा तो कितना कम होगा, और मेन बात ये Gen3 आएगा कब और क्या प्राइस सच में कम होगा कि उल्टा बढ़ जाएगा। नहीं नहीं, प्राइस कम ही होगा, कितना होगा कैसा होगा सब कुछ आपको मैं डिटेल से एक्सप्लेन कर देता हूँ। और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। टारगेट रखते हैं हम लोग हंड्रेड लाइक का, लास्ट वीडियो में आप लोगों ने कर दिया था तो थैंक यू सो मच. इस वीडियो में भी आप लोग हंड्रेड लाइक कर देना। Gen3 में आपको अच्छे से समझा देता हूँ। सबसे पहले बात करें, कल पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस को ola का इवेंट हुआ था, तो मेजर जो चीज़ थी ola का सेल, दूसरा Gen3, तीसरा ए आई, चौथा ola की बाइक के बारे में अपडेट और पांचवा सरप्राइज है वो अगले वीडियो में देख लेना। और अब जितनी भी गाड़ियाँ आएगी वो Gen3 पे आएगी, जो रिमेनिंग गाड़ियाँ और जो नई गाड़ियाँ आने वाली है वो कैसी दिखती है आप ऊपर से थोड़ा सा देख लेना, इसके ऊपर एक अलग से वीडियो में एक्सप्लेन कर दूंगा। जी हाँ, अपने रेगुलर यूज़ के लिए भी गाड़ी आने वाली है, फोटो शोकेस नहीं किया गया बट एक झलक है हमारे लिए, एक ग्लिम्स है जो अपने को पता चल पा रहा है कि हाँ एक नई गाड़ी आने वाली है। तो बेसिकली Gen3 है क्या, जेन वन अपना पुराना platform था, जनरेशन वन बोलेंगे, जनरेशन टू जो कि अभी अभी लास्ट ईयर लॉन्च हुआ था और इस साल जनरेशन थ्री लॉन्च हुआ है। ये बेसिकली ola की तरफ से एक टेक्निक ही बोल लो कि वो अपनी स्कूटी में मिनिमम पार्ट कैसे यूज़ करे, मिनिमम वायर कैसे यूज़ करे, स्कूटी को रिलायबल कैसे बनाए, परफॉर्मेंस कैसे इंक्रीज़ करे, range कैसे ज़्यादा करे, साथ में कस्टमर को कोई दिक्कत ना हो, ओवर हीटिंग ना हो, जिससे गाड़ी में आग भी लग सकती है और अगर हम इसको पानी में चलाते हैं तो बहुत सारी गाड़ियाँ ख़राब भी हो जाती है, तो वो भी ना हो। मतलब बेसिकली जितनी भी दिक्कतें आती हैं ना मोस्टली इलेक्ट्रिक व्हीकल में, वो सब हम फेस ना करें। अब ये बोलना मुझे भी अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि सबसे ज़्यादा सर्विस सेंटर में गाड़ी ola के ही पड़ी रहती है, बट Gen3 के साथ कंपनी जो क्लेम कर रही है वो मैं आपको बता सकता हूँ कि जो हमारी नई गाड़ी आ रही है सपोज Gen3, ये ऊपर से तो बाहर सेम बॉडी रहेगी, S one pro gen two है ना, उसका नाम बस Gen3 हो जाएगा, दिखने में डिक्टो सेम रहेगी। डिस्क ब्रेक का साइज भी आप देख सकते हो, पैटर्न देख सकते हो, alloy wheel A to Z same है। अब डिफरेंट कहाँ है, ये है अपना पुराना मोटर और ये है बनाना शेप की बैटरी पुराने में। अब यहाँ पे जो ई सी यू यूनिट था ना उसके वायरिंग में वो चार जगह था, बट अब इसको कन्वर्ट कैसे कर दिया गया, मोटर देखो और इसका बैटरी को आप समझो, यहाँ पे आपका चिप डाला गया और डायरेक्ट मोटर को कनेक्ट कर दिया गया और एक हमारा बॉक्स जैसे में बड़ी बड़ी सेल्स आएगी। जी हाँ, अब पतली सेल छोटी सेल नहीं आने वाली है। ola जो नया सेल खुद की फैक्ट्री से, खुद की गीगा फैक्ट्री से उन्होंने जो सेल अब प्रोड्यूस हो रही है, हो भी चुकी है, उन्होंने इवेंट में दिखाया था, और यही सेल से अब अपनी नई गाड़ियाँ बनेगी, जिससे क्या है सेल्स भी कम लगेंगे, सेल्स बहुत लाइटर है, बहुत पावरफुल है और आपकी सेल जल्दी डेड नहीं होंगे और ये आपको बहुत ही अच्छा खासा एवरेज निकाल कर दे देंगे। आने वाले जितने भी फ्यूचर बाइक है मतलब पुराने सेल से बहुत ज़्यादा अच्छे रहने वाले हैं। और इसको एकदम सिंपली सेटअप कर दिया गया है, कोई भी वायरिंग की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हो यहाँ पे एक भी वायर नहीं है, सिर्फ फ्रंट में जो ब्रेकिंग वायर है, लीवर है, उसके लिए वायर है, वो अलग चीज़ है, बट बीच में कोई भी वायरिंग नहीं है। स्पोर्ट बाइक हो, टूरर हो या कुछ भी हो। अब इस बैटरी के अंदर आखिर है क्या? तो बैटरी भाई पूरी सेल से मिलकर बनती है। अब जो सेल्स है ना वो लिमिटेड लगेंगे, इसमें मुश्किल से सौ डेढ़ सौ सेल्स भी नहीं होंगे क्योंकि बहुत मोटे हैं। 4680 इसका कोडिंग किया गया है और ये सेल बहुत ही ज़्यादा रिलायबल है। और पहले में क्या होता था ना कि रेंज कम होने का इशू क्यों आता था कि कुछ सेल क्या है ओवर चार्ज हो जाते हैं। मतलब सपोज आपके 1000 सेल्स है उसमें छोटे छोटे, उसमें से 800 ओवर चार्ज है और 200 बिल्कुल चार्ज ही नहीं है। तो इससे क्या होगा, रेंज में फ्लक्चुएशन होगा और यहाँ पे ये हीट से भी बचाएगा आपको, जितने भी वेव्स आएगी, धूल वूल सबसे ये आपको प्रोटेक्ट करेगा। और इसमें कोई भी रॉकेट साइंस नहीं है, मतलब इन द सेंस अगर आपकी गाड़ी कुछ ख़राब भी होती है तो एक्सपीरियंस सेंटर वालों को कोई ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। मेन मेन पार्ट अगर ख़राब होता है तो डायरेक्ट उसी को चेंज कर दो। अगर मोटर के अंदर का कोई भी स्पेसिफिक चीज़ ख़राब है तो उसको बदल दो। अगर नहीं समझ आ रहा तो डायरेक्ट मोटर डाल दो ना भाई, गाड़ी ठीक हो जाएगी। बट वायरिंग वाले में क्या सिस्टम है हम लोग झेल रहे हैं, जेन वन जेन टू वाले बहुत झेल रहे हैं। गाड़ी में कभी भी सिस्टम इशू आ जाता है। बट ये नया मोटर सेटअप, नया बैटरी सेटअप कितना सक्सेस होगा वो जब गाड़ी ऑन रोड कंडीशन में आएगी तब हमको पता चलेगा। तो एक सिंपल भाषा में आपको बताऊँ कि मोटर में और बैटरी में बिल्कुल भी वायर की ज़रूरत नहीं है, सीधा बैटरी के अंदर मोटर फिक्स कर दो। ये पज़ल टाइप का हो गया, आपको बस जोड़ना है और चल जाएगा। और जेन टू में पहले मैं बताया कि फोर ई सी यू यूनिट थी जो कि गाड़ी को सेंस करती थी। अगर आप बटन दबा रहे हो तो सेंस करेगा वायर से, तभी बताएगा ना कि आपकी गाड़ी का स्क्रीन चालू होगा। बट यहाँ पे अब क्लिप बोर्ड हो गया है, या आप इसको रैम बोलो, एक्स वाई जेड कुछ भी बोलो, बट इसको मे बी क्लिप बोर्ड ही कहते हैं। और इसके अंदर जितने भी चिप हो गए आपके सी पी यूज़, कुछ भी आप बोल सकते हो इसको रैंडमली एक्स वाई जेड, अब आपको इसके अंदर ही देखने को मिलेंगे। सेम फ़ायदा है, अगर कुछ भी पर्टिकुलर चीज़ में दिक्कत आ रही है तो यहाँ पे कोडिंग दिया रहेगा, कंपनी उस इशू को सॉल्व कर देगी। अगर नहीं समझ आता है तो भाई पूरा चेंज कर दो, बट कॉस्ट का सेटअप कितना आता है वो लॉन्च होने के बाद पता चलेगा। अब ये है इनका जो चिप है कृत्रिम एआई। ये एआई बिल्कुल सही सोच रहे हो आप, जो नई गाड़ियाँ आई है ना जनरेशन थ्री में, उसमें देखने को मिलेगा। हम लोग पुराने कस्टमर को नहीं मिलने वाला। मे भी कुछ भी अपडेट हो जाए ओ एस फाइव में मिल भी सकता है, बट इसमें इन बिल्ट ही मिलेगा, उसमें तो चांसेस नहीं है आपको वो बता रहा हूँ पॉसिबिलिटी, बट इसमें आपको मिलेगा, चाहे आप जेन टू लो या बाइक लो, कुछ भी लो, आने वाली जनरेशन थ्री में, जेन थ्री सॉरी, अब जेन टू नहीं बोला जाएगा। और कब से आएगा, प्राइस क्या होगी वो भी बताऊंगा वीडियो में, एंड तक बने रहना। और सौ लाइक का टारगेट नहीं किया तो जल्दी से लाइक करो, फ्री में होता है। जेन थ्री का जो आपको मॉडल देखने को पड़ रहा है ये एस वन प्रो ही है, उसका नाम जनरेशन टू बोल लो, जनरेशन थ्री बोल लो, ये फोर किलो वाट के साथ ही आएगा। और कोई नई गाड़ी आने वाली है, जैसे कि मैंने फ्रंट में आपको फोटो दिखाया था जो कि एस वन स्पोर्ट्स करके, ये आपको S one X three kilo watt something इसका लुक देखने को पड़ रहा है। तो इसमें भी आपकी जेन थ्री आएगी और अगर उसमें डिजिटल मीटर नहीं है तो ना तो उसमें मूव ओ एस फोर का अपडेट आएगा और जो बैटरी में आपको सी पी यू देखने को मिल रहा है वो उसमें एडवांस लेवल में नहीं मिलेगा, मतलब उसमें ए आई का काम ही नहीं है। एक एग्जांपल से समझो, अगर आपके पास S one X two kilo watt, three kilo watt, four kilo watt है तो उसमें ए आई काम ही नहीं करेगा, ना ही उसमें मूव ओ एस फाइव काम करेगा। कंपनी आपको उसमें छोटे मोटे मोड दे सकती है, बट आप उसमें यूट्यूब थोड़ी देख लोगे या फोटो थोड़ी चला लोगे या कुछ भी X Y Z screen casting नहीं कर सकते। आपको उसके लिए एस वन एयर लेना पड़ेगा, s1 pro लेना पड़ेगा जो कि फ़िलहाल जेन टू है, और या तो in future S one pro gen three लेना पड़ेगा, या ola की कोई भी बाइक लो जो कि रोडस्टर से स्टार्ट होगी उसको लेना पड़ेगा, और एक्स नहीं लेना पड़ेगा। एक्स में ये सब फीचर फिर नहीं आएंगे, तो उसके बारे में भी मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। अभी चैनल पे रोडस्टर के ऊपर वीडियो है, प्रो के ऊपर वीडियो है, तो उन दोनों को आप अच्छे से समझ लो। इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो होगी वो एक्स के ऊपर होगी। स्प्लेंडर से भी सस्ती है, बट फ़ायदे कितने नुकसान कितने वो सब कुछ आपको पता होने चाहिए। और अब आप मेरे ख्याल से समझ चुके होंगे कि Gen3 platform आखिर क्या है। बिना कुछ वायर का तीन ठोक सिस्टम है बस, एक है अपना बैटरी यूनिट, एक अपना मोटर यूनिट और एक है अपना फ्रंट यूनिट। तीनों को एक साथ बस कनेक्ट कर दो, आपकी गाड़ी हो जाएगी तैयार, और भी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और एलुमिनियम शीट है, आप लोगों को पता होगा इसका मतलब कि इसकी जो वेट है ओवरऑल वो भी कम होने वाली है, और ये पूरी मजबूत से बनाया गया, पूरा फिक्स रहने वाला है। मोटे मोटे जो नट्स दिख रहे हैं वो आप खोल सकते हो, ऐसा नहीं कि यहाँ पे वेल्डिंग कर दिए गए। और देखो कितना सिंपल सा प्रोसेस है, सिर्फ आपको मेटल ही दिख रहा है, कुछ भी वायर देखने की ज़रूरत नहीं है। पूरा काम अपना चिप और सिस्टम, आईपीयू, सीपीयू सब कुछ कर देगा। तो बहुत ही सिंपल सा रहने वाला है Gen3। होप करता हूँ आपको Gen3 समझ आ गया होगा। और अब मेन मुद्दे पे आते हैं कि इसकी डिलीवरी कब से स्टार्ट होगी Gen3 वाले मॉडल की। तो अभी ola का जो सेल है वो प्रोड्यूस होना चालू हो गया, क्योंकि रिसेंटली अभी उनका जो आईपीओ आया उसी के पहले ये सब की बात है। और दूसरा चीज़, ये तुरंत नहीं होता। अगर अभी मैक्सिमम गाड़ियों में S one pro gen three का सेल डलेगा ना, तो पूरी टेस्टिंग होते रेंज दिखाते आपको छः महीना वैसे ही लग जाएगा। तो जो अगली गाड़ियाँ आ रही है ना, जो हमारी रोडस्टर है जो पच्चीस में डिलीवर होगी, तो हाँ वो Gen3 सेल के साथ आएगी, मतलब कि जो ola की नई सेल है उसी के साथ आने वाली है। अपने को पुराने छोटे सेल देखने को नहीं मिलेंगे, और हम कह सकते हैं कि वो एक Gen3 platform पे बनी है। तो सिंपल लैंग्वेज में ये बोला जाए, दो हज़ार पच्चीस से Gen3 के बाइक की डिलीवरी होगी, और जो दिवाली का टाइम आएगा ना, लगभग उस टाइम तक आपकी जो नई मॉडल आ जाएगी। शायद अप्रैल में भी आ सकती है या जनवरी में भी आ सकती है। वो ola खुद प्रोड्यूस जब करेगा तब आपको इन्फॉर्म कर देगा कि हमारी Gen3 की जो ola s1 pro है वो रेडी हो चुकी है। और मेरे ख्याल से ये आपको फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में देखने को मिल सकता है, बट आपको एक क्वार्टर या हाफ ईयरली के पहले ईजिली देखने को मिल जाएगा। होप करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, और प्लीज़ यार अपना कंट्रीब्यूशन के लिए लाइक ज़रूर करना, हंड्रेड लाइक का टारगेट है। और दूसरा चीज़ है, अगर आपको कोई भी कन्फ्यूज़न अभी भी है ना तो नीचे कमेंट सेक्शन खुला है, आप पूछ सकते हो। और डिलीवरी आपको बताया पच्चीस के बाद ही होगी, दो हज़ार के एंड तक पॉसिबल ही नहीं है, 90% बिल्कुल पॉसिबल नहीं है Gen 3 का। अभी आपको पुराने मॉडल ही मिलेंगे। और मूव ओ एस 5 आपको पता होगा कब से आने वाला है, नहीं पता तो उसके ऊपर भी एक स्पेसिफिक वीडियो आ जाएगी। बाकी कमेंट में जिसको पता है वो बता सकता है कब से आने वाला है मूव ओ एस 5 का बेटा वर्जन, ओरिजिनल वर्जन कब आएगा वो तो फिर लोग गैस कर ही लेंगे। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Like share subscribe, thanks for watching.